नब्बे साल बीत जाने के बाद भी अगर किसी के शब्दों और विचारों को पढ़कर ऐसा लगे कि वो आपके समय का यथार्थ है तो आश्चर्य ही नहीं, बल्कि व्यक्तिगत स्तर पर एक अजीब सी प्रसन्नता का एहसास होता है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग प्रेमचंद जी की जीवनी को समझेंगे। प्रेमचंद युग का विस्तार सन 1880 से 1936 तक है। कांग्रेस का जन्म और लालन पालन नरम दल की देखरेख में हुआ था, किंतु गांधी जी ने इसके नेतृत्व की बागडोर संभाली। इस शताब्दी के तीसरे दशक में गांधी जी उग्र समझे जाते थे। वे ब्रिटिश सत्ता के विरोधी में तीव्र जन आंदोलन छेड़ रहे थे। सन 1936 में प्रेमचंद की जब मृत्यु हुई थी, उस वर्ष तक आते आते गांधी जी की नीतियां नरम लगने लगी थी। अपने संपूर्ण जीवन काल में प्रेमचंद ने उग्र होते हुए राष्ट्रीय संघर्षों का साथ दिया और वे उग्रपंथी गांधीवादी भी थे। बाद में वे श्रमजीवी जनता और किसान की आर्थिक मुक्ति के बारे में मनोयोग से सोचने लगे और इस समय से वे गांधी जी की अपेक्षा नेहरू के अधिक निकट थे। प्रेमचंद का जन्म बनारस से लगभग चार मील दूर लम्ही नाम के गांव में 31 जुलाई 1880 को हुआ। उनके पिता मुंशी अजायब लाल दास मुंशी थे और उनका वेतन लगभग पच्चीस रुपये मासिक था। उनकी माँ आनंद देवी सुंदर, सुशील और सुगढ़ महिला थी, जो हमें बड़े घर की बेटी का स्मरण दिलाती है। प्रेमचंद का बचपन गांव में बीता था। वह नटखट और खिलाड़ी बालक थे। उनकी कहानी कजाकी उनकी अपनी बाल स्मृतियों पर आधारित है। उनके बचपन का एक बड़ा सजीव चित्र हमें चोरी कहानी से मिलती है। प्रेमचंद जी को गुड़ इतना पसंद था कि उनकी कथा होली की छुट्टी शीर्षक कहानी से मिलती है। और इसी काल में प्रेमचंद ने कथा साहित्य बड़े मनोयोग से पढ़ना शुरू किया। एक तंबाकू विक्रेता की दुकान में उन्होंने कहानियों के अच्छे भंडार तिलस्मे होशरुबा का पाठ सुना। इस पौराणिक गाथा के लेखक फैजी बताए जाते हैं, जिन्होंने अकबर के मनोरंजन के लिए ये कथाएं लिखी थी। और एक पूरे वर्ष प्रेमचंद ने ये कहानियाँ सुन, सुने भी और उनको सुनकर उनकी कल्पना को काफ़ी उत्तेजना भी मिली। गोरखपुर में ही प्रेमचंद ने अपनी सबसे पहली साहित्यिक कृति रची। अपनी आत्मकथा के टुकड़े में प्रेमचंद जी लिखते हैं कि मेरा जीवन सपाट समतल मैदान है, जिसमें कहीं-कहीं गड्ढे तो हैं, पर टीलों, पर्वतों, घने जंगलों, गहरी घाटियों और खंडरों का स्थान नहीं है। जो सज्जन पहाड़ों की सैर के शौकीन हैं, उन्हें तो यहाँ निराशा ही मिलेगी। जब प्रेमचंद पंद्रह वर्ष के थे तो उनका विवाह हो गया। उस समय वह नवीं कक्षा में पढ़ते थे। जो लड़की थी तो देखने में ना ही सुंदर थी और ना ही स्वभाव की शीलवती थी। वह झगड़ालू प्रवृत्ति की थी। प्रेमचंद के कोमल मन का कल्पना भवन मानो नींव रखते रखते ही ढह गया हो।
इसके कुछ समय बाद ही लंबी बीमारी के बाद प्रेमचंद के पिता की मृत्यु हुई और यह सन अठारह की बात है। प्रेमचंद को एंट्रेंस की परीक्षा देनी थी, फिर भारी असमंजस में पड़ गए वो। बनारस में एक लड़के को ट्यूशन पढ़ाने लगे। स्कूल की छुट्टी होने के बाद वे उस लड़के को शाम के छः बजे से पढ़ाना शुरू करते थे, फिर पैदल वापस घर जाते थे और रात के आठ बजे घर पहुंचते थे। इस हालात में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा द्वितीय श्रेणी में पास की। इस प्रकार जीवन यापन करते प्रेमचंद ऋण के बोझ में दबते चले गए और उन्होंने शिक्षक जीवन को अपनाया। प्रेमचंद का पहला उपन्यास असरार माबिद बनारस की एक उर्दू साप्ताहिक आवाज़ खल्फ में 1903 अक्टूबर से 1905 फरवरी तक धारावाहिक रूप में प्रकाशित हुआ और इस उपन्यास में पंडों और महंतों के दुष्कर्म का अतिरंजित वर्णन है। प्रेमचंद का अगला उपन्यास हम खुरमाव हम सवाव अपने हिंदी रूप प्रेमा में इंडियन प्रेस इलाहाबाद से सन 1907 में प्रकाशित हुआ, जिसका मूल्य 10 आना था। उपन्यास का एक उपशीर्षक भी था, दो सखियों का विवाह। उपन्यास के मुख्य पृष्ठ पर लेखक का नाम है बाबू नवाब राय बनारसी। प्रेमचंद का पहला विवाह पूर्ण रूप से असफल था। इन सब का दोष भारत की परंपरा का ग्रस्त विवाह प्रणाली है, जिसके कारण यह व्यवस्था आवश्यकता से भी अधिक जुए का खेल बन जाती है। इसका विवरण भी प्रेमचंद ने अपने मित्र मुंशी दया नारायण को एक पत्र में लिखा था। उसके बाद प्रेमचंद ने निश्चय किया कि अपना दूसरा विवाह जो करेंगे वो विधवा कन्या से करेंगे। यह निश्चय उनके उच्च विचारों और आदर्शों के अनुरूप था। शिवरानी देवी बाल विधवा थी और उनके पिता फतेहपुर के पास एक इलाके में जमींदारी करते थे और शिवरानी जी के पुनर्विवाह के लिए उत्सुक भी थे। 1916 के आदिम युग में ऐसे विचार मात्र की साहसिकता का अनुमान किया जा सकता है। इसी वर्ष प्रेमचंद का दूसरा विवाह संपन्न हुआ। शिवरानी जी की पुस्तक प्रेमचंद घर में प्रेमचंद के घरेलू जीवन का सजीव और अंतरंग चित्र प्रस्तुत करती है। प्रेमचंद लंबे और सुंदर व्यक्तित्व के थे। उनकी मूछें बड़ी बड़ी और घनी और सफा पहने हुए राजकुमार के जैसे लगते थे। यद्यपि वे बड़े ही सीधे साधे और भोले भाले व्यक्ति थे। प्रेमचंद के स्वभाव में सांप्रदायिकता की गंध मात्र भी न थी और उनका चिंतन क्रांतिकारी था। अपने लेखन में वे प्रतिक्रियावादी तत्वों पर निसंकोच हमला करते थे। प्रेमचंद के अनुसार उनकी पहली कहानी दुनिया का सबसे अनमोल रतन सन 1907 में प्रकाशित हुई। प्रेमचंद के पहले कहानी संग्रह सोजे वतन का विज्ञापन अगस्त 1908 के ज़माना में हुआ था। सरकार का रोष प्रेमचंद पर सोजे वतन की रचनाओं के कारण उतरा। सरकार को पता चला कि उसके एक सेवक धनपत राय का ही साहित्यिक उपनाम नवाब राय था। प्रेमचंद पर जिलाधीश ने अपना सारा क्रोध उतारा और सोजे वतन की सारी प्रतियां जब्त कर ली।
साहित्यिक उपनाम नवाब राय अब बेकार हो गया और इस परिस्थिति में धनपत राय ने अपने लिए एक नया साहित्यिक उपनाम चुना, premchand, जो भारतीय साहित्य के सभी प्रेमियों के लिए सुपरिचित हो चुका है। यह नया नाम मुंशी दयानारायण निगम का सुझाव था और इसे premchand ने सहर्ष स्वीकार किया। premchand नाम से प्रकाशित रचनाओं में बड़े घर की बेटी पहली कहानी थी। सन 1912 में premchand का एक नया उपन्यास जलवई इशार प्रकाशित हुआ। यह नवाब राय के नाम से इंडियन प्रेस में छपा था। बाद में वरदान शीर्षक से यह हिंदी में निकाला गया था और इसी उपन्यास को हिमांशु उद्दीन गौरी प्रताप चंद कहते हैं, क्योंकि प्रताप चंद वरदान का नायक है। प्रेम पच्चीसी उर्दू का पहला भाग प्रकाशित हुआ और इस संग्रह में premchand की कुछ पहली कहानियाँ बड़े घर की बेटी, नमक का दरोगा, रानी सारंधा, राजा हरदौल, प्रेम पूर्णिमा और पंच परमेश्वर भी आया। और 1916 और 1917 के बीच premchand अपना पहला बड़ा उपन्यास सेवा सदन अथवा बाजार हुस्न लिखने में व्यस्त थे। उसका मूल क्या था? यह मूल उपन्यास उर्दू में लिखा गया था, लेकिन पहले इसका हिंदी संस्करण प्रकाशित हुआ और सन 1918 में हिंदी पुस्तक एजेंसी ने इस उपन्यास का प्रकाशन भी किया। हिंदी और उर्दू में ही शायद सेवा सदन सबसे पहला महान सामाजिक उपन्यास था। उपन्यास की जो नायिका सुमन है, उसका विवाह एक गरीब व्यक्ति से हुआ है जो अच्छे वस्त्र और सुविधा संपन्न जीवन की उसकी स्वाभाविक इच्छा को पूरी नहीं कर पाता है। उसका पिता ईमानदार पुलिस अफसर था। उसकी सहयोगी और अधीनस्थ कर्मचारी उससे रुष्ट रहते थे, क्योंकि घुसखोरी आदि कुप्रथाओं का वो विरोध करता था और इस प्रकार उसके पद का कंटक था। उसे अपनी पुत्री का विवाह करना था, इसीलिए वह पथभ्रष्ट होता है और उसकी गिरफ्तारी होती है और उसे कारावास भी मिलता है। रात में एक सखी के घर से लौटने पर सुमन को देर हो जाती है, जिसके असंतोष और खीस से त्रस्त उसका पति रात में उसे घर से बाहर निकाल देता है। सुमन सखी के घर शरण पाने का भी प्रयत्न करती है, किंतु असफल हो जाती है। अंत में उसके पड़ोस में रहने वाली एक वैश्या उसे शरण देती है। इस प्रकार सुमन साध्वी नारी के पद से गिरती है। सेवा सदन समाप्त करने के कुछ महीने बाद ही premchand ने गोएश आफियत लिखना शुरू कर दिया था। यह हिंदी में उनके दूसरे बड़े उपन्यास प्रेमाश्रम का मूल उर्दू रूप था। गांधी जी का सत्याग्रह आंदोलन दावानल की तरह बढ़ रहा था और premchand इस आंदोलन से बहुत प्रभावित भी थे, तो इसलिए उन्होंने 15 फरवरी 1921 को अपनी सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और इस महत्वपूर्ण निर्णय में उन्हें अपनी पत्नी शिवरानी देवी का पूर्ण समर्थन प्राप्त हुआ। premchand अपने लेखन में बहुत सक्रिय थे। उन्होंने दो नाटक संग्राम और करबला लिखे और बहुत सी कहानियाँ भी लिखी। साथ ही उन्होंने एक बृहद उपन्यास रंगभूमि लिखने की तैयारी भी करने लगे। संग्राम की जो पृष्ठभूमि थी वो भारत का राष्ट्रीय आंदोलन है और करबला की जो पृष्ठभूमि है वो सांप्रदायिक दंगे हैं जिन्होंने देश को अपने चंगुल में जकड़ लिया था। premchand सांप्रदायिक एकता के पक्षधर थे और अपने लेखन के माध्यम से देश में व्यापक शांति स्थापित करने का उन्होंने भागीरथ प्रयत्न किया।
नवंबर 1925 से नवंबर 1926 तक चांद ने प्रेमचंद का एक नया उपन्यास निर्मला धारावाहिक प्रकाशित किया। प्रेमचंद के अन्य उपन्यासों की तुलना में यह काफ़ी छोटा है और इसका विषय दहेज की प्रथा है, जिसने भारतीय नारी का जीवन विस्मय बना रखा है। निर्मला के पिता की मृत्यु हो गई है, इसलिए उसका विवाह अधेड़ अवस्था की एक विधुर के साथ होता है। उसके पहले इच्छित पति का विवाह कहीं और हो जाता है, क्योंकि उसे बड़े दहेज की अपेक्षा है। यह कथा हिंदू समाज में प्रचलित कुप्रथा पर बहुत तीखा कुठाराघात है। यह उपन्यास चांद में जनवरी 1927 से नवंबर 1927 तक छपा। प्रेमचंद ने जनवरी 1928 में माधुरी के लिए एक कहानी लिखी और यह एक व्यंग्यात्मक रचना थी जिसका शीर्षक था मोटेराम शास्त्री। लखनऊ के एक जाने माने वैद्य को यह भ्रम हो गया था कि यह कहानी उन्हीं को लक्ष्य बनाकर लिखी गई है। उन्होंने माधुरी के संपादकों, मुद्रकों और प्रकाशकों के विरुद्ध मानहानि का दावा कर दिया। संपादकों ने सफाई दी कि कहानी किसी एक व्यक्ति को लक्ष्य बनाकर नहीं लिखी गई थी, वरन पिछड़ी और अनुदार वृत्ति के वैद्यों के खिलाफ एक सामान्य प्रहार थी। इस प्रकार मुकदमा शीघ्र ही समाप्त हो गया। प्रेमचंद का एक नया उपन्यास गबन सन 1931 के आरंभ में यह उपन्यास सरस्वती प्रेस बनारस से प्रकाशित हुआ और यह उपन्यास प्रेमचंद की एक विशेष चिंताकुल विषय से संबंधित है और यह विषय है गहनों के प्रति पत्नी के लगाव का। पति के जीवन पर विषमय प्रभाव किस प्रकार से पड़ता है। उनका एक पूर्वकालिक उपन्यास कृष्णा भी है और इसी विषय पर आधारित है। उनकी अनेक कहानियां में यही विषय प्रमुख है। सेवा सदन की नायिका सुमन भी इसी दुर्बलता के कारण पथभ्रष्ट भी होती है। प्रेमचंद के उपन्यास कला का यह स्वर्ण युग था। सन 1931 के आरंभ में गबन प्रकाशित हुआ और 16 अप्रैल 1931 को प्रेमचंद ने अपनी एक और महान रचना कर्मभूमि शुरू की। यह अगस्त 1932 में प्रकाशित भी हुई। प्रेमचंद के पत्रों के अनुसार सन 1932 में ही वह अपना अंतिम महान उपन्यास गोदान लिखने में लग गए थे। यद्यपि हंस और जागरण से संबंधित अनेक कठिनाइयों के कारण उनका प्रकाशन जून 1936 में ही संभव हो सका। अपनी अंतिम बीमारी के दिनों में उन्होंने एक और उपन्यास मंगलसूत्र लिखना शुरू किया था, किंतु अकाल मृत्यु के कारण यह अपूर्ण रह गया। गबन, कर्मभूमि और गोदान जैसे महान उपन्यास पर विश्व के किसी भी कृतिकार को गर्व हो सकता है। प्रेमचंद के जीवन के अंतिम वर्षों में जिनेंद्र का उनका निकटतम परिचय प्राप्त हुआ। मार्च 1930 में प्रेमचंद ने एक कहानी पत्रिका हंस प्रकाशित की। गांधी जी की सुप्रसिद्ध दांडी यात्रा शुरू होने के एक पखवाड़े पूर्व यह प्रकाशन शुरू हुआ। उस समय उनकी पत्नी शिवरानी देवी गिरफ्तार हो गई। वह विदेशी कपड़ों की दुकान पर धरना दे रही थी और उन्हें दो माह का कारावास दंड भी मिला। इसी समय प्रेमचंद की कहानियों का संग्रह समर यात्रा प्रकाशित हुआ। इन कहानियों में सन 1930 के भारत की हलचलों, उमंग और अंतर्प्रेरणा का बराबर विशद वर्णन है।
इसके बाद उन्होंने विनोद शंकर व्यास से जागरण ले लिया और यह एक पाक्षिक पत्र था, किंतु इसके ग्राहक कुल 200 ही थे। प्रेमचंद के संपादन पत्र में पहला अंक 22 अगस्त को निकला। उन्होंने पत्र को साप्ताहिक रूप भी दे दिया। हंस और जागरण से जो हानि प्रेमचंद को हो रही थी, उसने आर्थिक दृष्टि से प्रेमचंद की कमर ही तोड़ दी। उन्हें सेवा सदन पर एक फिल्म बनाने के लिए 750 रुपये भी मिले थे। प्रेमचंद मजदूर शिक्षक फिल्म के लिए संवाद भी लिखे थे। गोदान प्रेमचंद लेखक के साहित्यिक जीवन का उत्तुंग हिमशिखर है। भारतीय उपन्यास के इतिहास में गोदान एक मील स्तंभ है। भारत का कोई और लेखक किसान की जीवन को इतने अधिकार से अंकित नहीं कर सका है। प्रेमचंद अपनी कला को समाजवादी दिशा देते हैं। वे हमें ऐसे जीवन का दिवा स्वप्न देते हैं जहां न शोषण है न पीड़ा। इस जीवन को यथार्थ बनाने के संघर्ष में जूझता हुआ होरी उपन्यास के अंत में सद्गति प्राप्त करता है। गोदान तीन वर्ष के परिश्रम और लंबी साधना का फल है। सन 1932 में प्रेमचंद ने यह उपन्यास लिखना शुरू किया था। 8 अक्टूबर 1936 को लगभग साढ़े सात बजे सुबह प्रेमचंद अपनी निद्रा में लीन हो गए। प्रेमचंद आदर्शवादी लेखक थे और सपनों के आलोक में जीवन को ढालना चाहते थे। उनका साहित्य पाठक को उन्नत और परिष्कृत बनाता है। प्रेमचंद वास्तव में जन लेखक थे। प्रेमचंद ने ऊंचे साहित्यिक महत्व के लगभग एक दर्जन उपन्यास लिखे। सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, वरदान, निर्मला, प्रतीक्षा, गबन, कर्मभूमि, गोदान। उन्होंने लगभग 300 कहानियां लिखी, जिनमें से कुछ तो अवश्य ही विश्व कथा साहित्य का अनुपम निधि है। अमृत राय ने अपनी पुस्तक कलम का सिपाही के परिशिष्ट भाग में प्रेमचंद की 224 कहानियों की सूची दी है। प्रेमचंद ने साहित्य के तीन लक्ष्य बतलाए हैं: परिष्कृत, मनोरंजन और उद्घाटन। प्रेमचंद को भाषा से प्रेम था। वे शब्दों का प्रयोग अतिशय उदारता से करते थे। इसमें कोई कृपणता ना थी। प्रेमचंद की सर्वश्रेष्ठ कहानियों में से एक क्षमा भी है। इस कहानी में एक मुसलमान पिता अपने पुत्र हंता ईसाई को अपने सहधर्मियों की क्रोधाग्नि से बचाता है। प्रेमचंद धर्मनिरपेक्षता के आदर्श में सच्चा और गहरा विश्वास रखते थे। इस प्रकार की खास जानकारियाँ हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।